आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज आप देखेंगे मेरे कुछ प्लांट्स की शॉपिंग और उनके प्राइस एंड नेम के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ तो आपको उसका अपडेट मिल जाए। तो पहला प्लांट है हमारा garlic vine का, जिसे लहसुनिया बेल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये प्लांट एक तरह का क्रीपर होता है और इसमें बंचेस में फ्लावर आते हैं जो कि देखने में सुंदर लगते हैं और इसमें से हल्की सी लहसुन की महक भी आते हैं, जिससे ये एक तरह से पेस्ट रेपेलेंट का भी काम करता है। ये परमानेंट वाइन होती है, तो ये मुझे मिली है थर्टी रुपीज़ में। तो नेक्स्ट प्लांट लिया है मैंने pitunia का। इसके अंदर काफ़ी सारे कलर्स आपको नर्सरीज पे देखने को मिल जाते हैं। सीजनल फ्लावरिंग प्लांट होता है तो इसमें विंटर्स में ही फूल आते हैं, केवल अप्रैल एंड तक आपको आराम से फ्लावरिंग करके देता रहता है। उसके बाद में इसमें सीड्स भी बनते हैं जो कि आप कलेक्ट कर सकते हैं और नेक्स्ट सीज़न में इनको ग्रो करके अपने प्लांट्स बना सकते हैं। तो ये मुझे मिला है ट्वेंटी रुपीज़ का। और नेक्स्ट प्लांट लिया है मैंने मिनी एक्सोरा का। इसके अंदर वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं। तो एक्सोरा में आपको काफ़ी और भी कलर्स मिल जाते हैं, बट मुझे वाइट वाले बहुत ज़्यादा पसंद है। पिछली बार जब मैं लेकर आई थी वो पिंक एक्सोरा था, लेकिन मैं वाइट ही हमेशा से चाहती थी, तो मुझे मिला तो मैं लेकर आ गई फिफ्टी रुपीज़ में। और फिर मैं लेकर आई हूँ ये pan का प्लांट जो कि मुझे मिला है, ये फाइव कुछ इंच का पॉट है प्लास्टिक का, उसके अंदर फिफ्टी रुपीज़ का। और नेक्स्ट प्लांट मैंने लिया है ये वेरीगेटेड लीव्स वाला फाइकस, तो ये भी मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला। और मैंने नेक्स्ट प्लांट भी एक और फाइकस की वैरायटी का ही लिया है। मेरे ख्याल से ये nana ficus है क्योंकि इसकी लीव्स काफ़ी छोटी हैं और ये देखने में एक तरह का बॉन्साई का शेप ले रहा था, तो मैंने इसको ले लिया थर्टी रुपीज़ में। और फिर लिया है मैंने ये kund का प्लांट जो कि जैस्मिन फैमिली को ही बिलोंग करता है। इसमें वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं और खुशबू भी काफ़ी अच्छी होती है। अक्सर ही लोग जूही और kund के प्लांट में कंफ्यूज कर जाते हैं क्योंकि दोनों लगभग ही सेम दिखते हैं। दोनों ही प्लांट जैस्मिन फैमिली को बिलोंग करते हैं, खुशबूदार फूल देते हैं सफ़ेद रंग के, बट इसमें हल्का सा डिफरेंस ये होता है कि जूही का जो फूल आते हैं वो पूरे वाइट कलर के होते हैं और kund के अंदर जो फूल होते हैं वो आपको बैक साइड में हल्के पिंक लगेंगे और जो उसका फ्रंट साइड रहता है वहाँ पे भी हल्का पिंक डॉट आपको उसके सेंटर में मिल जाता है फूल के। बस इतना सा ही डिफरेंस होता है। और ये भी मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला है प्लांट। और फिर मैंने लिया है सुंदर सी लीव्स वाला coleus का प्लांट। तो इस प्लांट की ज़िंदगी केवल साल भर की होती है। अगर आपने इसकी कटिंग जो है वो टाइम से लगा ली तो ये प्लांट आपके पास सालों साल रहता है।
क्योंकि समर सीज़न इसको बिल्कुल पसंद नहीं है, तब थोड़ा ये मरने की हालत में होने लग जाता है, तभी आप इसकी कटिंग लीजिए और ग्रो करिए और उसको छाया में रखिए, ईज़िली चल जाती है इसकी कटिंग। ऐसे ही आपके पास ये Permanentplant के तौर पे रह जाता है। तो ये प्लांट भी मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला। और फिर मैंने कुछ ये ऐसे सीड्स लिए हैं सीड शॉप से, तो ये मैंने आ, कुछ पालक के लिए हैं और धनिया के लिए हैं। ये ऐसे करके आपको टेन रुपीज़ में मिल जाते हैं। और धनिया के जो सीड्स हैं वो पहले से ही टू पीस में हो रखे हैं, तो उनको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, ईज़िली ही ये ऐसे ग्रो कर जाते हैं। साबुत धनिया थोड़ा टाइम लगाता है ग्रो करने में, बट उसके जब पीस कर देते हैं, दो टुकड़े कर देते हैं, तो वो बहुत ईज़िली ग्रो कर जाता है। और ये ऐसे करके आपको काफ़ी सारे सीड्स मिल जाते हैं कि आराम से आप दो तीन सीज़न तो निकाल सकते हैं ग्रो करके अपने घर पे ही। और यहाँ तक कि आप कहीं दे भी सकते हैं अगर किसी को ज़रूरत है। तो बस यही था सब मेरा शॉपिंग। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you for watching my video.